Pal Pal News के न्यूज रूम से मैं हूं आपके साथ Nadeem Akram. जम्मू कश्मीर से 370 हटाए जाने के बाद से भारतीय जनता पार्टी के लिए कब्रिस्तान बनता जा रहा है जम्मू कश्मीर, क्योंकि 2 साल के अंदर जो तस्वीरें चौंकाने वाले सामने आ रही हैं उसमें 23 भारतीय जनता पार्टी के नेताओं की हत्या हो चुकी है। हत्या के पीछे कौन लोग हैं इसका अभी तक खुलासा नहीं हो पा रहा है। 23 लोगों की हत्या होने के बाद जो है गोदी मीडिया बुरी तरीके से बौखलाया हुआ है और इसको लेकर के भारतीय जनता पार्टी के प्रवक्ता ने क्या कुछ कहा है जम्मू कश्मीर के, एक बार इस पर नजर डालते हैं। आपको बता दें कि 5 अगस्त 2019 को मोदी सरकार द्वारा 370 हटाए जाने के बाद तमाम तस्वीरें सामने आई और उसके बाद से लगातार ये सिलसिला जारी है कि रह रह करके भारतीय जनता पार्टी के नेताओं की हत्या हो रही है। भाजपा प्रवक्ता अल्ताफ ठाकुर के अनुसार पिछले 2 सालों में इनमें से 12 नेताओं और कार्यकर्ताओं की हत्या कश्मीर घाटी और 11 की हत्या जम्मू में हुई है। उन्होंने कहा कि इनमें से सिर्फ 9 भाजपा नेताओं या कार्यकर्ताओं की हत्या पिछले 1 साल में कुलगामा जिले में हुई है, जो चिंता का विषय है। भाजपा प्रवक्ता ने कहा कि पुलिस के लिए दोषियों को पकड़ना और दक्षिण कश्मीर में भाजपा कार्यकर्ताओं की सुरक्षा सुनिश्चित करना चुनौती है। उन्होंने कहा कि भाजपा नेताओं पर हमला रोकने के लिए कदम उठाने की जरूरत है। भारतीय जनता पार्टी ने भी सुझाव दिया है कि घाटी के सभी 10 जिलों में भाजपा कार्यकर्ताओं के लिए सुरक्षित आवास स्थापित करने की तत्काल आवश्यकता है, क्योंकि वे खतरों का सामना कर रहे हैं और छापोमारों द्वारा पार्टी कार्यकर्ताओं और नेताओं पर लगातार हमले कर रहे हैं। पुलिस सूत्रों ने कहा है कि सैकड़ों भाजपा कार्यकर्ताओं की सुरक्षित आवास पर ले जाया गया है, जबकि कई को सुरक्षा प्रदान की गई है। हालांकि छापा मारा अभी भी मुख्य रूप से घाटी के ग्रामीण इलाकों में भाजपा नेताओं और कार्यकर्ताओं को निशाना बनाने में कामयाब रहे हैं। पिछले साल अगस्त में केंद्र शासित प्रदेश की कमान संभालने के बाद उपराज्यपाल मनोज सिन्हा ने भाजपा के जमीनी स्तर प्रतिनिधियों और कार्यकर्ताओं को बेहतर सुरक्षा देने का वादा किया था। हालांकि इसके बाद भी जमीन पर कोई बदलाव नहीं हुआ है। जहां भारतीय जनता पार्टी के जो राज्यपाल खासतौर पर मनोज सिन्हा हैं, उन्होंने ये ऐलान कर दिया था कि अपनी पार्टी के नेताओं को जो है सुरक्षा मुहैया कराई जाएगी। तो आप देख सकते हैं कि जब अपने नेताओं को ही सुरक्षा मुहैया नहीं करा पा रहे हैं तो आम जनता की सुरक्षा कहां से भारतीय जनता पार्टी कर पाएगी। कहां कहां कब कब किन लोगों पर हमला हुआ है, एक बार इस पर भी नजर डालते हैं। आपको बता दें, इससे पहले बीते गुरुवार को 19 अगस्त 2021 को कुलगामा जिले के ब्राजोल इलाके में जम्मू कश्मीर अपनी पार्टी के नेता गुलाम हसन लोन की चरमपंथियों ने गोली मारकर हत्या कर दी थी। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के नेतृत्व वाली केंद्र सरकार ने अगस्त 2019 में कश्मीर को विशेष राज्य दर्जा देने वाले अनुच्छेद 370 को खत्म कर दिया था। उसके बाद बीजेपी और उसके सहयोगी पार्टी के नेताओं को चरमपंथी खासतौर पर निशाना बना रहे हैं। एक नजर में आपको बता दें कि 13 अगस्त 2021 राजौरी में बीजेपी नेता के घर पर हमला हुआ था। जम्मू कश्मीर के राजौरी जिले में बीजेपी नेता और जिला मंडल अध्यक्ष जसबीर सिंह के घर पर ग्रेनेड से हमला किया गया था। इस हमले में बीजेपी नेता समेत परिवार के 6 लोग घायल हो गए थे। हमले के समय परिवार वाले घर के आंगन में बैठे थे। हमले में बीजेपी नेता के भाई का 2 वर्षीय बेटा वीर सिंह भी घायल हुआ था। घायल बच्चे के बाद अस्पताल में उसकी मौत हो गई थी। तो वहीं आपको बता दें कि 9 अगस्त को गुलाम रसूल डार और उनकी पत्नी की हत्या कर दी गई थी। बीजेपी किसान मोर्चा के जिला अध्यक्ष और सरपंच गुलाम रसूल डार और उनकी पत्नी जवाहिर की चरमपंथियों ने दिन दहाड़े उनके घर में घुसकर हत्या कर दी थी। तो वहीं 3 जून 2021 को राकेश पंडित की हत्या कर दी गई थी। आपको बता दें कि 3 जून 2021 को राकेश पंडित की हत्या कर दी गई थी। भारतीय जनता पार्टी के पार्षद राकेश पंडित की चरमपंथियों ने हत्या कर दी थी। इसी के साथ साथ 29 मार्च 2021 को बीजेपी के 2 कार्यकर्ताओं की हत्या हुई थी। उत्तरी कश्मीर के सपौर कस्बे में 30 मार्च को चरमपंथियों ने नगरपालिका के दफ्तर पर हमला किया। हमले में 2 पार्षदों और एक पुलिसकर्मी की मौत हो गई थी। मारे गए दोनों पार्षद शमसुद्दीन और रियाज अहमद बीजेपी के साथ जुड़े हुए थे। तो वहीं 1 अप्रैल 2021 अनवर खान के घर पर हमला हुआ। बीजेपी कार्यकारिणी के सदस्य और लेह और कुपवाड़ा में पार्टी के इंचार्ज अनवर खान और श्रीनगर स्थित घर 1 अप्रैल 2021 को हमला हुआ था। उस हमले में खान तो बच गए थे, लेकिन उनके एक सुरक्षा कर्मी की मौत हो गई थी। अक्टूबर 2020 में 3 बीजेपी कार्यकर्ताओं की हत्या हुई। पिछले साल अक्टूबर महीने में बीजेपी के 3 कार्यकर्ता फिदा हुसैन याटू, उमर सिंह रशीदी और उमर रमजान हजाम की एक चरमपंथी हमले में मौत हो गई थी। पुलवामा के वाईकेपुरा के इलाके में शाम के वक्त उनकी कार पर हमला कर दिया गया था। 6 अगस्त 2020 बीजेपी सरपंच सज्जाद अहमद खांडे की हत्या कर दी गई। तो वहीं 4 अगस्त 2020 बीजेपी सरपंच पर हमला किया गया। तो अगस्त 2020 में बीजेपी नेता की हत्या हुई। अगस्त 2020 में बड़गामा में बीजेपी कार्यकर्ता अब्दुल हमीद नजर पर अज्ञात लोगों ने गोलियां चला दी थी। तो जुलाई 2020 में वसीम बारी की हत्या हुई। तो बीजेपी नेताओं पर हमले लगातार जम्मू कश्मीर में हो रहे हैं और जम्मू कश्मीर खासतौर पर भारतीय जनता पार्टी में जो मुस्लिम चेहरे शामिल हुए हैं उनके लिए कब्रिस्तान बनता जा रहा है। ये तस्वीरें लगातार सामने आ रही हैं, जहां उपराज्यपाल मनोज सिन्हा द्वारा ये दावा तो कर दिया गया कि अपने नेताओं की सुरक्षा करेंगे, तो किस तरीके से ये सुरक्षा की गई है उनकी भी तस्वीरें लगातार लोगों के सामने आ रही हैं। और मीडिया भारतीय जनता पार्टी के नेताओं की हत्या तो उन्हें दिखाई दे रही है, पर जो वह की आवाम के साथ हुआ उन तस्वीरों का जिक्र तक नहीं करना चाहता। मैं ऐसे ही जम्मू कश्मीर से आ रही हर एक अपडेट आप लोगों के साथ साझा करता रहूंगा। दीजिए इजाजत, शुक्रिया।